हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अमित यादव और आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल Topper Bano में। तो दोस्तों आज हम प्रोवाइड करने वाले हैं क्लास नाइन्थ फिजिक्स का जो चैप्टर नंबर फोर है work and energy, उस चैप्टर का नोट्स प्रोवाइड करने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और देखिए इस नोट्स को आप कहाँ पर से डाउनलोड कर सकते हैं, तो उसके लिए आप हमारे Official Website पे आ सकते हैं Topper Bano डॉट इन। याद रखिएगा Topper Bano के बीच में हाइफन ज़रूर लगाइएगा। यहाँ पर आपको इसका लिंक भी आपको दिख रहा होगा, इसका जो यू आर एल है वो आपको दिख रहा होगा, या फिर आपको डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ से जब आकर आप देखेंगे तो हमारे टॉप पर ही हमारा जो पोस्ट है वो होगा एकदम बिल्कुल ही ऊपर, या फिर अगर आप देर से देख रहे होंगे तो हो सके यहाँ पर आपको होम पेज पे ना शो हो, तो यहाँ पर आप सर्च कर लीजिएगा, वहाँ से आपको मिल जाएगा। यहाँ पर सर्च का ऑप्शन है। तो चलिए एक बार नोट्स को मैं आपको शो कर देता हूँ कि ये नोट्स कैसा है। अगर आप इसे चाहते हैं तो आप इसे आकर यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आप डाउनलोड कैसे करेंगे तो वो भी मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ। चलिए एक बार नोट्स मैं आपको शो कर देता हूँ कि हमारा कौन सा नोट्स है। यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट्स है, वैसे आपको आप देख सकते हैं। तो देखिए एक यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको एक बार पूरा स्क्रॉल करके इस नोट्स को पूरा शो कर दे रहा हूँ ताकि आप अच्छे से इसे देख लें। उसके बाद अगर आप इंटरेस्टेड हों इस नोट्स को अगर देखना चाहते हो तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो यहाँ से आप इसे लिख भी सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लगभग सब कुछ बताया है, यहाँ पर आप जाकर इसे देख सकते हैं। अभी मैं आपको बता दूंगा कि आप इसे डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसे ओवरव्यू इस नोट्स का देख लीजिए। आप चाहें तो यहाँ से भी इस नोट्स को लिख सकते हैं वीडियो को पॉज करके, और इस पेज का भी मैं लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा, उसके साथ साथ इस वेबसाइट का भी लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा। पहले इस वेबसाइट का ही जो लिंक था वो Topper Bano dot blogspot dot com था, लेकिन वो चेंज हो चुका है। लेकिन अगर आप उस वेब you R L पर भी आते हैं तब भी आप रिडायरेक्ट होकर इस वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। और यहाँ पर देखिए आप, मैं एक बार आपको फिर से नोट्स देख लीजिए। ये नाइन्थ आपका लगभग ख़त्म होने वाला है क्लास, तो टेंथ के अब इसके बाद बहुत ही तेज़ी से नोट्स और रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर भी अपलोड किए जाएंगे। तो चैनल को फॉलो कीजिएगा। इस बार टेंथ जो है, टेंथ के बहुत सारे टॉपिक्स जो हैं जल्द ही स्टार्ट होने वाले हैं। सब्सक्राइब ज़रूर चैनल को कर लीजिएगा। उसके जितने भी नोट्स हैं, उसके रिकॉर्डेड वीडियोज़ लेक्चर हैं, सारे कुछ आपको मिल जाएंगे इस चैनल पर। इस नोट्स को एक बार आप देख लीजिएगा। वर्क तीन तरह के होते हैं, पॉजिटिव वर्क, जीरो वर्क और नेगेटिव वर्क। इन सभी के बारे में यहाँ पर आपको दिया गया है, वो सब चीज़ आप देख सकते हैं। इसमें पूरा का पूरा कर सकते हैं। एग्जाम के लिए जो पूरा नोट्स तैयार किया गया है, ये नहीं कि केवल रिवाइज का मतलब कि शॉर्ट नोट्स है, बिल्कुल ही शॉर्ट नोट नहीं है, एक डिटेल नोट्स है ये। आप इसे आकर देख सकते हैं और इसे चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो ये इसे आप ले भी सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं।
यहाँ पर जीरो वर्क के बारे में बताया गया है, जैसे कि जो कूली के द्वारा वर्क डन होता है वो जीरो वर्क ही होता है, क्योंकि वो अपने हेड पर उसे जो मतलब कि सामान वगैरह को अपने हेड पर रखता है, तो डायरेक्ट जो सामान अपने हेड पर रखा रहता है उसका मान लीजिए अगर वेट वेट ही फोर्स होता है, क्योंकि आपको पता है वेट फोर्स होता है एक तरह का, तो वेट जो है वो फोर्स है और वो उसके सर पे परपेंडिकुलर ही लगता है, लेकिन वो डिस्प्लेसमेंट जो है वो सीधे की तरफ करता है, इसलिए उसके उस फोर्स के बीच में और डिस्प्लेसमेंट के बीच में नब्बे डिग्री एंगल बनता है। और इसी वजह से नब्बे डिग्री एंगल का, जैसे आपको पता होगा कि कॉस नब्बे डिग्री का वैल्यू होता है जीरो, और इसी वजह से वो वर्क जो होता है जीरो होता है। तो यही कारण होता है। वैसे आपने इस के बारे में बहुत ही अच्छे से पढ़ा भी होगा। यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल्स दिए गए हैं कुछ पॉजिटिव वर्क और नेगेटिव वर्क के और जीरो वर्क भी, ठीक है। उसके बाद देखिए एनर्जी, एनर्जी क्या होता है, तो एनर्जी हम या फिर कह सकते हैं कैपेबिलिटी ऑफ डूइंग वर्क या फिर एबिलिटी ऑफ डूइंग वर्क। इस नोट्स को आप एक बार जरूर देख लीजिएगा। वैसे मैं आपको स्क्रॉल करके दिखा दे रहा हूँ। और कोई भी नोट्स हो, केवल इसी चैप्टर के नोट्स नहीं, कोई भी नोट्स हो, क्लास नाइन्थ के जितने भी नोट्स हैं आप हमारे इस वेबसाइट पर आकर डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद जैसे ही हम टेंथ का जो नोट्स हैं वो अपलोड करना स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले जो है इस वेबसाइट पर ही नोट्स आपको मिल जाएंगे। उसके बाद हम उसे यूट्यूब पर भी अपलोड कर देंगे। तो आप दोनों को फॉलो कर सकते हैं, आप हर जगह पर जो है नोट्स मिल जाएंगे आपको सब जगह पर। उसके साथ साथ ही एक्सप्लेनेशन वीडियोज़ भी मिल जाएंगे, तो वो सारे चीज़ मिल जाएंगे। यहाँ पर एनर्जी के कुछ कस मतलब कि कुछ फॉर्म्स लिखे हुए हैं, एनर्जी के कुछ यूनिट लिखे गए हैं, तो इसे भी आप देख लीजिएगा एक बार। यहाँ पर एनर्जी के फॉर्म्स लिखे गए हैं, कितने तरह की एनर्जी होती हैं, तो मेनली फाइव सिक्स तरह की एनर्जी होती हैं, जिसमें से आपको इस चैप्टर में केवल एक ही एनर्जी पढ़ना था, वो था मैकेनिकल एनर्जी। मैकेनिकल एनर्जी भी दो ब्रॉड डिवाइडेड हैं, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी। और इन सभी के बारे में आपने पढ़ा ही होगा कि क्या होते हैं काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी, नहीं तो आप देख सकते हैं, इसे आप समझ सकते हैं। नोट्स में मैंने बहुत ही सिंपल वर्ड्स में लिखे हैं, जो कि आप बहुत ही अच्छी तरह से समझ भी जाएंगे। यहाँ पर देखिए उसका डेरिवेशन, उसका फॉर्मूला को डिराइव किया गया है। काइनेटिक एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है हाफ एम we square, उसे डिराइव किया गया है। मैंने इसे डिराइव भी किया, उसके साथ साथ इसमें कुछ लिख भी दिए पॉइंट, जिससे आपको पता चल जाए कि यहाँ पर हो क्या रहा है, ठीक है। ऐसा ना करे कि मतलब पता ही ना चले कि किस किस तरह से ये मतलब कि इक्वेशंस बन रहे हैं, किस तरह से फॉर्म हो जा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए dependence of kinetic energy on the mass and velocity, उसके साथ साथ मास और वेलोसिटी पर डिपेंडेंट होकर उसके कई सारे फॉर्मूले निकाले गए हैं, जैसे कि हाफ एम we square होता है तो दोनों में एक रिलेशन बढ़ रहा है, जैसे कि काइनेटिक एनर्जी मास से डायरेक्टली डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है मास के, और काइनेटिक एनर्जी वेलोसिटी के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इस फॉर्मूला से आप एक रिलेशन इन दोनों के बीच में देख सकते हैं, इन तीनों के बीच में। तो यहाँ पर देख लीजिए ये सारी चीज़ें।
फिर relation between the kinetic energy and momentum, momentum के साथ भी एक रिलेशन दिया गया है, उसके साथ उसका साथ साथ फॉर्मूला भी डिराइव किया गया है। यहाँ पर फॉर्मूला देख सकते हैं, momentum equals to under root two m kinetic energy. यहाँ पर देखिए कंफ्यूज मत होइएगा, ई के जो है शॉर्ट फॉर्म में काइनेटिक एनर्जी ही है, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी को आप के ई भी कितने लोग लिखते हैं, ई के भी लिखते हैं शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है। तो ये था मतलब कि यहाँ पर उसके साथ साथ देखिए फॉर्मूला भी ड्राइव किया गया है मास के टर्म में और वेलोसिटी के टर्म में, दोनों में ही। उसके बाद देखिए वर्क और काइनेटिक एनर्जी थ्योरम क्या है, तो वर्क डन होता है काइनेटिक एनर्जी में चेंज, ठीक है। तो वही आप यहाँ पर भी उसका फॉर्मूला डिराइव किया गया है। सारे कुछ जो डेरिवेशंस हैं इस चैप्टर में, कुछ ही डेरिवेशन है, तीन चार डेरिवेशन है, वो सारे कुछ इसमें पॉइंट वाइज पॉइंट दिए गए हैं, उन सभी को आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी है, तो सारा कुछ मैं आपको शो कर दे रहा हूँ। आगे आपको बहुत सारी चीज़ें अभी मैं आपको शो कर दे रहा हूँ, आप इस नोट्स को अच्छे से देख लीजिएगा यहाँ पर, तब उसके बाद ही आप डाउनलोड कीजिएगा। जब आप इसे लिखना चाहते हैं तो यहाँ से भी लिख सकते हैं पॉज करके वीडियो को। यहाँ पर देखिए पोटेंशियल एनर्जी के कुछ एग्जांपल दिए गए हैं। पोजीशन की वजह से किसी भी ऑब्जेक्ट में जो एनर्जी आ जाता है उसी को हम पोटेंशियल एनर्जी कर रहे हैं। अभी आप हाथ में मोबाइल लेकर देख रहे हैं, आपके सर, अगर आपके सर के ऊपर पंखा चल रहा है तो पंखे के पास क्या है, अगर आप वो अपने पंखे को बंद रखें तो तब उसके पास केवल पोटेंशियल एनर्जी है, लेकिन अगर वो पंखा चल भी रहा है और उसका आप सबके सर के ऊपर भी है तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी दोनों है, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर मोशन भी हो रहा है, उसके साथ साथ उसके अंदर जो है वो एक हाइट पर भी रखा गया है, जिसकी वजह से पोटेंशियल एनर्जी भी है उसके पास। पोटेंशियल एनर्जी भी कई तरह के होते हैं, तो इस चैप्टर में आपको केवल ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी पढ़ना है, लेकिन एक और दे दिया है इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, तो उसका केवल डिफिनेशन दिया है इसलिए मैंने लिख दिया है। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी के ही आपको जो डेरिवेशन वगैरह हैं इसमें दिए गए हैं। देखिए यहाँ पर डेरिवेशन भी है, इसका डिराइव भी किया गया है। एम जी एच होता है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला, जहाँ पर एम जो है ऑब्जेक्ट का मास है, एच जी तो पता ही होगा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, और हाइट एच जो है या फिर कहें डिस्प्लेसमेंट जो है वो एच है। तो यहाँ पर देखिए इसका फॉर्मूला है half M V half M G H, ठीक है। थोड़ा सा मुझे लगता है ऊपर थोड़ा चला गया, ठीक है। यहाँ पर इस चीज़ देख लीजिएगा, क्वेश्चन भी इसमें कुछ है। क्वेश्चन वैसे मैंने ज़्यादा नहीं लिखा, मैं लिखा तो बहुत ज़्यादा था, लेकिन नोट्स में मैंने नहीं इनरोल किया क्योंकि वैसे ही नोट्स बहुत बड़ा हो जा रहा था, तो मैंने सोचा कि कई लोग वैसे ही डर जाएंगे नोट्स को ही देखकर, तो इसीलिए मैंने क्वेश्चन इसमें नहीं इंक्लूड किए हैं। एक दो क्वेश्चन आपको या तीन चार क्वेश्चन है वो मिल जाएंगे। क्वेश्चन कहेंगे तो मैंने बहुत सारे क्वेश्चन क्वेश्चन के सॉल्यूशन भी लिखे थे इस कॉपी में, अगर कहेंगे तो उसे भी मैं अपलोड कर दूंगा। वैसे क्वेश्चन जहाँ तक हो कि अपने खुद प्रैक्टिस कीजिए, N C E R T question लगाइए, अगर कोई साउंड बुक रखे हैं तो उसके क्वेश्चंस लगाइए।
अब देखिए यहाँ पर मैं स्क्रॉल कर दिया, देखिए एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन, देखिए तो जो एनर्जी के ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में भी बताया गया है। फिर जो पेंडुलम का केस होता है उसमें किस तरह से एक एनर्जी दूसरे एनर्जी में चेंज होता है, ये कैसे पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में, फिर काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी में। और उसके साथ साथ मैंने पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी का एक ग्राफ भी बनाया है जिसमें तीन पॉइंट लिखे गए हैं, तीनों में अलग अलग बात है। एक जहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होगा वहाँ पर काइनेटिक एनर्जी मिनिमम होगा, जहाँ पर काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगा वहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगा, और एक ऐसा समय होगा जहाँ पर कटे काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी दोनों सेम होंगे। इस ग्राफ को आप देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर नहीं तो आप पॉइंट देखिए, पॉइंट में अच्छे से लिखा है मैंने। तो यहाँ पर देखिए पेंडुलम का भी केस सेम वैसे ही है। पेंडुलम के केस में भी मैंने थ्योरी थ्योरी मैंने इसलिए लिखा है कि आप उसे देख के समझ जाएं, ठीक है। उसी के बाद देखिए thermal power part thermal power plant जो होता है वो किस तरह से काम करता है, उसका डिजाइन, उसके साथ साथ किस तरह से उसमें क्या प्रोसेस होती है, वो सारे मैंने यहाँ लिखा है। तो इसे आप नोट्स को पढ़िए, उसके बाद आपको अपने आप कुछ समझ में आने जाएगा। फिर हाइड्रल पावर प्लांट किस तरह से काम करता है उसके बारे में भी हमने यहाँ पर लिखा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए जनरेटर मैंने इसलिए लिखा है, जनरेटर के बाद डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रहा है, क्योंकि जनरेटर एक ऐसी डिवाइस है जो मैकेनिकल एनर्जी को या फिर क्या काइनेटिक एनर्जी को जो है वो इलेक्ट्रिक एनर्जी में चेंज कर देता है। क्लास टेंथ में बस कुछ ही समय का बात है, उसके बाद आप जानेंगे जनरेटर का क्या रोल होता है, उसके बारे में आप इलेवन क्लास टेंथ में पढ़ेंगे। उसके बाद देखिए जो law of conservation of energy है तो वो यहाँ पर उसका पूरा डिफिनेशन लिखा गया है, ठीक है। उसके बाद मैंने इसे डिराइव भी किया है कि किस तरह से किसी भी पॉइंट या मतलब कि जो जो एनर्जी है वो नहीं ना, नीदर क्रिएटेड नॉर भी डिस्ट्रॉयड, ना ही वो क्रिएट होती है ना ही वो डिस्ट्रॉय होती है, केवल उसका रूप चेंज हो जाता है। और वो हर रूप में उसका जो टोटल एनर्जी होता है, टोटल मैकेनिकल एनर्जी अगर देख रहे हैं तो टोटल जो एनर्जी होगा वो सेम ही होगा। उसे मैंने यहाँ पर एक बॉल के एग्जांपल से मैंने प्रूव भी किया है। यहाँ पर देखिए हर कंडीशन में M G H M G H M G H ही आया है, तो इसे भी मैंने आपको यहाँ पर प्रूव कर दिया है। उसके बाद पावर जो है आपका नेक्स्ट टॉपिक, तो पावर किसे कहते हैं, रेट ऑफ डूइंग वर्क, ये आपको पता ही होगा। पावर के बारे में यहाँ पर कुछ सब कुछ दिया गया है। इस नोट्स एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैंने इसे बनाया है, तो आप इसे ज़रूर एक बार चेकआउट कीजिएगा। पावर के बारे में सब कुछ लिखा गया है, उसके असाइन यूनिट्स वगैरह सब कुछ। और देखिए यहाँ पर एक उसकी कई सारी यूनिट भी लिखे गए हैं, जैसे एक इंपॉर्टेंट यूनिट है one H P equals to seven hundred forty five watt. देखिए पावर को वाट में किया मतलब कि मेजर किया जाता है, और वन किलो वाट में थाउजेंड वाट होते हैं और वन मेगा वाट में टेन पे पावर सिक्स वाट होते हैं, या फिर कहें थाउजेंड किलो वाट होते हैं। तो ये सारे कुछ इसमें कुछ पॉइंट्स हैं। उसके बाद कमर्शियल वाट ऑफ एनर्जी, जो कमर्शियल यूनिट होती है एनर्जी की, जैसे कि अगर आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी का जो मीटर लगा होगा तो उसमें जो एनर्जी शो करती है वो कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी होती है, वो किलो वाट आवर में होती है, ठीक है। तो उस वो जो यूनिट होती है वो किलो वाट आवर होती है और कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी है। तो यही था इस नोट्स। अगर आपको पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इस नोट्स को आप डाउन हाँ इस नोट्स को आप डाउनलोड कैसे करेंगे वो मैंने अभी आपको नहीं बताया।
तो देखिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, आपको इस पेज पर आना है। अभी मैंने बताया कि किस तरह से आपको इस पेज पर आना था, ठीक है। इस पेज पर आने के बाद जब आप इस नोट्स को देखेंगे, इस नोट्स को आपको ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। आप चाहें तो आप इस नोट्स को यहीं से लिख सकते हैं, ठीक है, यहाँ से आसानी से लिख सकते हैं। जब आप चाहें तो यहाँ से इसे ओपन कर सकते हैं। उसके साथ साथ ही आप यहाँ पर जो ये आ, आपको आइकन दिख रहा है, जो नोट्स के किनारे जो मतलब कि तीर के जैसा है कुछ, एक बॉक्स को मतलब कि बीच में से निकला है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको अपना ईमेल आईडी चालू करने के लिए बोला जाएगा। और ड्राइव में ये डायरेक्ट आपके ओपन होगा। देखिए ड्राइव में ये आपको ओपन होगा, ड्राइव में ही ओपन होगा। तो इसे आप वहाँ से ओपन करके आप इस नोट्स को मतलब कि डाउनलोड भी कर सकते हैं, आप अपने ड्राइव में सेव कर सकते हैं। तो ये था पूरा ये नोट्स। अगर ये नोट्स आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और मैं आपको बता दूं कि इस वेबसाइट से आप हर एक नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। सारे नोट्स अपलोड कर दिए गए हैं, तो आप उसे आकर चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।